हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले स्पाइस जेट शेयर के बारे में, जो इसकी मार्केट में जो लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है सभी पे चर्चा करें और साथ ही बात करेंगे आने वाले समय में स्पाइस जेट शेयर के हमें जो शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स हो सकते हैं, सभी पे एनालाइज करेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक देखना। चलिए शुरू करते हैं।
स्पाइस जेट की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो ये आज हमें सिक्सटी वन रुपीज़ के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। साथ ही आप देखोगे स्टॉक में हमें कंटिन्यूसली एक पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जिस वजह से आने वाले समय में हमें स्पाइस जेट में काफ़ी बड़े टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। और पिछले छः महीने की बात करें तो स्टॉक ने हमें करीब करीब नाइन्टी नाइन परसेंट के रिटर्न दिए, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और साथ ही आप इसका 52 वीक हाई देखोगे तो करीब करीब सिक्सटी नाइन रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि आने वाले समय में हमें स्टॉक में और भी बड़े टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी बढ़िया बढ़िया न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है, जिस वजह से आने वाले समय में स्पाइस जेट्स हमें ईजिली शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में काफ़ी बढ़िया टारगेट्स दिखा सकता है।
स्पाइस जेट की जो सबसे ज़्यादा एक नेगेटिव पॉइंट वो है कंपनी के एक्सपेंसेस, क्योंकि आप देखोगे कंपनी काफ़ी बढ़िया सेल्स कर रही है और कंटिन्यूसली हमें इनके सेल्स में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। लेकिन जो इसका सबसे ज़्यादा एक नेगेटिव पॉइंट है वो कंपनी के जो कंपनी एयरलाइंस में जो फ्यूल्स जो फ्यूल्स कॉस्ट है उस वजह से कंपनी काफ़ी लंबे समय से घाटे में चलती हुई नज़र आ रही है। लेकिन आने वाले समय में कंपनी की जो मैनेजमेंट जिस हिसाब से जो प्लान्स ला रहे हैं, जिस वजह से आने वाले समय में स्पाइस जेट हमें काफ़ी बड़े टारगेट्स दिखाने वाले हैं, क्योंकि कंपनी में आप देखो कंटिन्यूसली अभी हमें गुड न्यूज़ देखने को मिल रही है और कंटिन्यूसली आप देखोगे पिछले एक दो महीने से स्पाइस जेट में काफ़ी बढ़िया बढ़िया न्यूज़ेस जो देखने को मिली, जिस वजह से आने वाले समय में हमें काफ़ी बड़े टारगेट्स देखने को मिलने वाले स्पाइस जेट्स में। और मैं आने वाले समय में इसलिए स्पाइस जेट्स में काफ़ी बड़े टारगेट्स दे रहा हूँ क्योंकि आने वाले समय में जैसे जैसे कि जो मैनेजमेंट है स्पाइस जेट कंपनी की, जो फंड रेस की जो बातें चल रही थी काफ़ी लंबे समय से, जिस वजह से आप देखोगे जो स्टॉक में हमें काफ़ी बढ़िया रैली भी देखने को मिल रही है और काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है हमें फिलहाल ये स्टॉक। और आने वाले समय में काफ़ी बड़े टारगेट्स इसलिए हमें देखने को मिलते हैं क्योंकि जो कंपनी काफ़ी लंबे समय से जो कंपनी में काफ़ी ज़्यादा डेप्ट है, कंपनी की सेल्स तो अच्छी चल रही है लेकिन जो एक्सपेंसेस कंपनी की काफ़ी ज़्यादा, जिसलिए कंपनी की जो मैनेजमेंट करीब करीब हमें बाईस सौ पचास करोड़ का जो फंड रेस करने वाले ओपन मार्केट से, जिसके सामने वो इश्यूएंस ऑफ वारंट्स करने वाले, जिस पे कंपनी पर शेयर हमें आप देख सकते हो इसमें लिखा है पर शेयर पर रुपीज़ फिफ्टी पर इक्विटी शेयर जो हमें देखा जा रहा है यहाँ पे, जो कि देखा जाए तो फिलहाल तो काफ़ी ज़्यादा एक पॉजिटिव न्यूज़ हमें स्पाइस जेट स्टॉक में देखने को मिल रही है, क्योंकि बाईस सौ पचास करोड़ अगर कंपनी में आती है तो कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा गेम चेंजिंग मूवमेंट हो सकता है। और इसीलिए भी आप देखोगे तो आने वाले समय में जो हमें तेज़ी भी काफ़ी दिनों से हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि पता है आने वाले समय में स्पाइस जेट हमें काफ़ी बड़े टारगेट्स दिखा सकता है। और जो कंटिन्यूसली आप इसमें जो वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है फिलहाल तो।
और साथ ही हम इसके फंडामेंटल्स पे बात करें तो फंडामेंटल्स हमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो, होते हुए नजर आ रहे हैं। मार्केट कैपिटल पे आप नज़र डालो करीब करीब चार हज़ार एक सौ नौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है। बुक वैल्यू पे आप नज़र डालोगे देखा जाए तो सभी हमें नेगेटिव भी देखने को मिला, आर ओ सी भी देखोगे नेगेटिव, आर ओ भी देखो जाए तो सभी हमें नेगेटिव भी देखने को मिला। लेकिन आप 52 वीक हाई और 52 वीक लो देखोगे तो स्टॉक ने हमें ऑलरेडी काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स दे चुका है। फेस वैल्यू पे आप नजर डाले तो दस रुपये के आसपास हमें देखने को मिलता है। लेकिन जो आने वाले समय में इसमें जो लॉन्ग टर्म के लिए इसमें होल्डिंग बनाना चाहते हैं उनको काफ़ी बड़े टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं ईजिली। और जो शॉर्ट टर्म में भी इसमें अपनी होल्डिंग अभी भी बरकरार है तो उनके लिए भी आने वाले समय में स्पाइस जेट में काफ़ी बड़े टारगेट्स देखने को मिलेंगे। क्योंकि अभी देखा जाए तो फिलहाल तो हमें स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ ही देखने को मिल रही है, लेकिन जो इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है स्टॉक में वो काफ़ी बढ़िया होने वाला है। क्योंकि आप पीर कंपेरिजन में देखोगे तो हमें ये कंपनी सेकंड नंबर पे नज़र आती हुई नज़र आ रही है और जिसका प्राइस देखोगे तो करीब करीब से साठ रुपये के आसपास हमें ये मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस पे मिल रहा है। साथ ही आप उसके ऊपर के और उसके नीचे के स्टॉक्स पे नज़र डालोगे तो उनके फिगर्स पर नज़र डालो तो काफ़ी बड़े फिगर्स है और ये स्टॉक हमें फिलहाल साठ रुपये के आसपास जो कि काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे हमें मिल रहा है। क्योंकि अभी देखा है तो फिलहाल तो इनकी जो कंडीशन है काफ़ी ज़्यादा हमें ख़राब देखने को मिल रही है, लेकिन जो इंप्रूवमेंट देखने को मिली, जो फंड रेस की बातें चल रही है मार्केट से, वो तो हमें आने वाले समय में बहुत जल्द इसमें फंड रेस की बातें होती हुई नजर आएगी और बहुत जल्द कंपनी हमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी देखने को मिलेगी। और हंड्रेड परसेंट ये इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट एयरलाइन है, तो आने वाले समय में कंपनी हमें काफ़ी बड़े टारगेट्स दिखा सकते हैं। क्योंकि सेल्स पर आप नज़र डालोगे कंपनी की जो सेल्स देखा जाए तो कंटिन्यूसली हमें काफ़ी बढ़िया चली रही, लेकिन जो सबसे ज़्यादा जैसे कि मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में आपको बताया कंपनी के जो एक्सपेंस है, जो खर्च है, वो सबसे ज़्यादा एक नेगेटिव पॉइंट है, जिसके लिए कंपनी जो फंड रेस की बातें चल रही है तो इस पे जो कंपनी के मैनेजमेंट ने काफ़ी ज़्यादा प्लान्स बनाए तो आने वाले समय में ये हमें काफ़ी ज़्यादा सुधार होते हुए नजर आएंगे। और कंपनी एक बार प्रॉफिटेबल बिजनेस में आ गई तो ये स्टॉक हमें साठ से एक सौ बीस कब हो जाए पता ही नहीं चलेगा। और साथ ही आप बात करो जो प्रॉफिट एंड लॉस में, जैसे कि बोला कंपनी ठीक ठाक ही प्रॉफिट नहीं कर रही अभी भी देखा जाए तो लॉस हो रहा है, लेकिन इतना ज़्यादा भी लॉस नहीं हो रहा है, लॉस काफ़ी ज़्यादा कम हो रहा है। जो पिछले क्वार्टर से आप देखोगे तो कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा लॉस रिकवर किया है, जो एक देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है। बैलेंस शीट पर भी आप नज़र डालोगे तो इनकी जो आप देखोगे रिजर्व भी अभी देखा है तो फिलहाल माइनस में जाते हुए नजर आ रहा है। इक्विटी कैपिटल आप देखोगे तो छः सौ एटी फोर करोड़ के आसपास के हमें देखने को मिल रहे। और साथ ही आप बात करेंगे कैश फ्लो पे आप नज़र डाल के देखा जाए तो अभी हमें 82 के आसपास का इनका कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखने को मिल रहा है। बाकी सब आप देखोगे तो हमें माइनस में देखने को मिल रहा है। जो सबसे अच्छा एक पॉइंट मुझे इनका लगा डेप्टर डे देखोगे जो कि इंप्रूव हुआ है, जो हमें 14 से सेवन पे आते हुए नजर आए, जो कि स्टॉक के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। और साथ ही आप जो इसकी प्रमोटर होल्डिंग पे नज़र डालोगे तो जो प्रमोटर से कंपनी ने काफ़ी लंबे समय से अपनी होल्डिंग बरकरार रखी, जो कि स्टॉक के लिए सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट लग रहा है। और साथ ही आप एफ आई की नज़र डालोगे तो उन्होंने अपनी होल्डिंग कंटिन्यूसली जो कम की है, बढ़ाई फिर कम की, तो ये सब चलते हुए आ रहा है। और साथ ही आप डी आई के भी होल्डिंग देखोगे तो उनकी भी होल्डिंग कमी हुई हमें देखने को मिल रही है। लेकिन जो प्रमोटर्स है कंपनी ने कंटिन्यूसली अपनी होल्डिंग बरकरार रखी, कंपनी पे एक भरोसा जता रहे, जो देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट मुझे लग रहा है।
तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो और आपको किसी और स्टॉक के बारे में जानना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.